So hey guys, welcome back to my channel Knowledge Hungama. मैं हूं आमिर। आपके UPTU 2020 एंट्रेंस एग्जाम के एग्जाम सेंटर को लेके, उसके एग्जाम सिटी को लेके एक बहुत बड़ा न्यूज आया है, एक बहुत बड़ा अपडेट आया है। अगर आप उसमें करेक्शन करना चाहते हैं, उसको बदलना चाहते हैं, तो आप चाहें तो बदल सकते हैं। जिस टाइम आपने UPTU 2020 एंट्रेंस एग्जाम के अप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन किया हुआ था, उस टाइम पर आपने जो तीन एग्जाम सिटियों को चूज किया हुआ था, अगर आप उसमें करेक्शन करना चाहते हैं, उसको बदलना चाहते हैं, तो आप चाहें तो बदल सकते हैं। इस कंडीशन में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो कि अपने एग्जाम सिटी को बदलना चाहते थे, जो कि अपने एग्जाम सेंटर को बदलना चाहते थे, उसमें करेक्शन करना चाहते थे, लेकिन जैसा कि ऐसा पॉसिबल नहीं था, अब हो गया है। अब अगर आप अपने एग्जाम सेंटर को बदलना चाहते हैं, उसमें करेक्शन करना चाहते हैं, तो आप चाहें तो कर सकते हैं। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आप यहाँ पे चौथा वाला ऑप्शन देख सकते हैं, online correction in examination city. मतलब जो भी आपने एग्जामिनेशन सिटी चूज किया हुआ था, उसमें जो ऑनलाइन करेक्शन है उसको आप ट्वेंटी जुलाई से लेके ट्वेंटी सिक्स जुलाई तक कर सकते हैं। मतलब छः दिन का टाइम आपको दिया हुआ है, इन्हीं छः दिनों में आपको अपना करेक्शन करना है। ट्वेंटी जुलाई को दो बजे से लेके ट्वेंटी सिक्स जुलाई को रात बारह बजे तक आप इसमें करेक्शन कर सकते हैं। जो भी आपने तीन एग्जाम सिटी चूज किया हुआ था उसको आप चाहें तो बदल सकते हैं। तो आप क्या काम करिएगा कि जो भी आपके गांव से, आपके कस्बे से एकदम नियरेस्ट एग्जाम सेंटर होगा, एकदम नियरेस्ट एग्जाम सिटी होगा, उसको आप सबसे नंबर वन पे चूज कीजिएगा। क्योंकि जब एडमिट कार्ड आता है तो बहुत लगभग नाइन्टी से लेकर नाइन्टी फाइव परसेंट चांसेस ऐसे होते हैं कि जो आप नंबर वन पे चूज करते हैं वही आपको एग्जाम सेंटर मिलता है, वही एग्जाम सिटी आपको मिलती है। बहुत रेयर कंडीशन बनता है कि आपको दूसरा एग्जाम सिटी मिलता है या फिर तीसरा एग्जाम सिटी मिलता है। तो जो सबसे नज़दीक होगा आपके गाँव से, उसको आप नंबर वन पे चूज कीजिएगा। जैसा कि आप नीचे तीन ऑप्शन देख सकते हैं, तीन लिंक देख सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए हम आपको फर्स्ट वाले लिंक पे क्लिक करके बताते हैं कि मतलब क्या होता है, कैसे आपको करना है। आप सिंपली यहाँ पे आएंगे तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आप राइट साइड में only registered candidates sign in, तो इसमें आपको जो आपका एप्लीकेशन नंबर वाला बॉक्स है उस पर जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है, आपको जो एक हार्ड कॉपी मिला होगा उस पर एक एप्लीकेशन नंबर होगा, तो उसको आपको इसमें फिल करना है। फिर उसके बाद दूसरे नंबर पर आपको पासवर्ड फिल करना है। आपको पासवर्ड मिला होगा, जहाँ से भी आपने एप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन करवाया होगा वहाँ से उसने एक पासवर्ड आपको दिया हुआ होगा, तो आप यहाँ पे डाल के पासवर्ड डालेंगे। फिर तीसरे पे आपको इंटर सिक्योरिटी पिन, मतलब जो ग्रीन कलर में नीचे दिया हुआ है five B D four two one, इसको आपको इसमें फिल करना है। और फिल करने के बाद आपको साइन इन कर देना है। साइन इन करने के बाद वहाँ पे एक विंडो खुलेगा, वहाँ पे एक पेज आएगा, वहाँ से आपके तीन एग्जाम सेंटर मतलब होंगे, एग्जाम सिटी होंगे, जो कि आपने अपने एप्लीकेशन फॉर्म को ऑनलाइन करते वक्त चूज किया था, फिर वहाँ पे होंगे। तो फिर आपको वहाँ पे चेंज करने का ऑप्शन आ जाएगा। कुछ ऐसा होगा, मुझे तो नहीं पता है क्या होगा, लेकिन ऐसा ऐसा ही कुछ होगा। तो वहाँ से आप मतलब जो भी आप चाहते हैं चेंज करना, जो भी आप उसमें फिलअप करना चाहते हैं, वहाँ से आप कर सकते हैं। और हाँ, आप लोगों में से कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिनके एप्लीकेशन नंबर में कोई मिस्टेक होगा या फिर उनके पासवर्ड में कोई मिस्टेक होगा, गलत होगा, उनको याद नहीं होगा। तो जब आप यहाँ पे करेंगे तो नीचे आप जैसा कि देख सकते हैं, forget password, forget application number, जो भी आप भूल गए हैं उसको आप चाहें तो इस पर क्लिक करके जान सकते हैं। अगर आपका पासवर्ड याद नहीं है तो फॉरगेट पासवर्ड पे क्लिक कर दीजिएगा। अगर आपको एप्लीकेशन नंबर याद नहीं है, आप भूल गए हैं, तो आप फॉरगेट एप्लीकेशन नंबर पे क्लिक करके अपना जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है उसको आप पा सकते हैं यहाँ से सिंपली। तो आप यहाँ से कर लीजिएगा।